Hello students, welcome to the online classes of RL Academy. Students, आज का टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि आज की video में अपन सीखने वाले हैं आर्टिकल। आर्टिकल कैसे लिखा जाता है, आर्टिकल का फॉर्मेट क्या होता है, और अपन एक आर्टिकल कोई टॉपिक के ऊपर लिख कर भी समझेंगे। इससे पहले स्टूडेंट्स मैं आपको बता चुका हूं कि twelfth English compulsory and literature के अंदर आर्टिकल्स के ऑप्शन में Speech Writing आता है। तो Speech Writing इससे पहले अपन कर चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि Speech Writing की सारी वीडियोस आपने वॉच कर ली होगी। अगर अभी तक आपने वॉच नहीं की है तो इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर सारी वीडियोस के लिंक है वो मैं डाल रहा हूँ, वहाँ से आप वॉच कर सकते हो। तो उसके बाद बच्चों चलो अपन स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक आर्टिकल। आर्टिकल जो कि Speech Writing करवाते समय थोड़ा सा बच्चों मैं आपको बता चुका था, अब मैं आपको विस्तार से बता देता हूँ। आर्टिकल का मतलब होता है लेख, कि आपको कोई टॉपिक दिया हुआ होगा और उस टॉपिक के ऊपर आपको क्या लिखना होगा, लेख लिखना होगा, और वो भी कितने वर्ड्स के अंदर, हंड्रेड वर्ड्स के अंदर। और अगर लिटरेचर का स्टूडेंट्स है तो उनको डेढ़ सौ वर्ड्स के अंदर लिखना होगा। तो आर्टिकल एक ऐसा टॉपिक है स्टूडेंट्स जिससे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो घबराते हैं, डरते हैं। डरने का कारण यही है कि स्टूडेंट्स पांच आर्टिकल सात आर्टिकल रट करके जाते हैं और कई बार ऐसा होता है कि एग्ज़ाम में जो आर्टिकल रट के गए थे, पढ़ के गए थे, वो आता नहीं है और उसके कारण उसे बहुत ज़्यादा दुख होता है। तो आज की video आपके दुखों को मिटाने के लिए यानी कि मैं लेके आया हूँ। आज की video अपन कह सकते हैं लाख दुखों की एक दवा। कहने का मतलब क्या है, बहुत सारे आर्टिकल्स और उन सारे आर्टिकल्स को अपन एक आर्टिकल्स के माध्यम से यानी कि समझेंगे। अगर आप एक आर्टिकल याद कर लोगे तो कोई सा भी आर्टिकल आ जाए, आप निश्चित रूप से उसमें कुछ ना कुछ नंबर है वो लेकर के आओगे। कि आपका ये जो video है वो आपको जीरो से बचाएगा। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का मेरे पास मैसेज आया था कि सर आप स्पीच का तो फॉर्मेट लिखा दिया कि स्पीच तो यानी कि आए तो ऊपर के दो नंबर फिक्स आपने बता दिया कि कोई भी आ जाए आप ये ऊपर वाली लाइन लिख देना, आपको टू मार्क्स मिल जाएगा, लेकिन आपने आर्टिकल का नहीं बताया कि बाई चांस ऐसा हो कि हम आर्टिकल लिखना चाह रहे हैं तो हमें आर्टिकल के भी कुछ ऐसा बताइए जिसमें हमें कुछ यानी कि मार्क्स मिल जाए। तो सात नंबर के जो टॉपिक है बच्चों, उनमें से आज के video में मैं कुछ ऐसी लाइंस लिखाने वाला हूं जिससे आपको चार से पाँच नंबर कम से कम यानी मिल जाएंगे।
वो कैसे मिलेंगे, कौन से आर्टिकल्स के अंदर मिलेंगे, वो इस video में अपन चर्चा करने वाले हैं। तो बच्चों, ये जो मैं फॉर्मेट लिखा रहा हूँ आर्टिकल का, वो है प्रॉब्लम रिलेटेड आर्टिकल्स या इविल रिलेटेड आर्टिकल्स, कि समस्या से संबंधित या परेशानी से संबंधित कोई भी आर्टिकल्स आ जाए तो आज का फॉर्मेट है वो काम करने वाला है। मैं तो ये कह सकता हूँ कि स्पीच के ऑप्शन में ज़्यादातर आप पीछे के पेपर उठा करके देखोगे तो ज़्यादातर प्रॉब्लम रिलेटेड आर्टिकल्स ही एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो अब की बार भी संभावना ये है कि स्पीच आएगा और स्पीच के ऑप्शन में क्या आ जाएगा, प्रॉब्लम रिलेटेड आर्टिकल्स आएगा। प्रॉब्लम रिलेटेड आर्टिकल्स भी हो सकता है या क्या हो सकता है, स्पीच भी हो सकता है। तो उनके लिए यानी कि क्या फॉर्मेट रहने वाला है। अब बच्चों पहले अपन ये चर्चा करेंगे कि प्रॉब्लम रिलेटेड आर्टिकल्स कौन से होते हैं, जैसे समस्या संबंधित या बुराई संबंधित कौन सी चीज़ होते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ एक यानी टॉपिक का नाम लिख रखा है जो कि और भी बहुत सारे हैं। इतने सारे जो मैं आपको बता रहा हूँ, इनका कोई का भी आ जाए तो मैं जो फॉर्मेट लिखा रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग आप लिख दीजिए, आपको नंबर ज़रूर मिलेंगे। तो देखिए, कोई भी आर्टिकल स्पीच हो तो अपनी तरफ भी कुछ लिखना पड़ेगा, अपनी तरफ से थोड़ा बहुत लिख दोगे आप चार पांच लाइन तो पूरे आपको सात नंबर मिल जाएंगे। जैसे अपना पहला है प्रॉब्लम, ये सॉरी पॉल्यूशन। पॉल्यूशन क्या है, समस्या। ये क्या है, सम, एक तरह की समस्या है, प्रदूषण है। तो पॉल्यूशन पे आ जाए या ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक तापमान बढ़ना, धरती का तापमान बढ़ना, ये भी क्या है, एक समस्या है, एक बुराई है। या आ जाए क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन आ जाए, सोइल इरोजन, मृदा अपरदन, मिट्टी का कटाव, ये भी क्या है, एक समस्या है। Food Adulteration, खाने में मिलावट, वेस्टेज ऑफ फूड, खाने का वेस्टेज, terrorism, आतंकवाद, corruption, भ्रष्टाचार, अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, जनसंख्या विस्फोट, यानी जनसंख्या यानी कि बढ़ना, जनसंख्या वृद्धि, डोरी सिस्टम, दहेज प्रथा, चाइल्ड लेबर, बाल श्रम, चाइल्ड मैरिज, बाल विवाह, फीमेल फोर्टिसाइड, कन्या भ्रूण हत्या, डिफेक्शन मतलब खुले में शौच करना, इनइक्वलिटी, असमानता, कास्टिज्म, जातिवाद, या इनडिफरेंस, उदासीन किसके प्रति, किसी के मेरिट या टैलेंट के प्रति उदासीन होना, चाइल्ड अब्यूज यानी कि चाइल्ड अब्यूज या स्टेटिज्म, राज्यवाद। तो ये इतने सारे जो टॉपिक्स हैं, इन सारे टॉपिक्स का हल आपको एक video में मिलने वाला है। तो ये और भी बहुत सारे यानी समस्या से संबंधित है, तो कुछ एक आपको मैंने एग्जाम्पल दिया है और लगभग इनमें से एग्जाम में पूछा जाता है। जो जो मेन मेन टॉपिक है उसको मैंने यानी कि यहाँ पे लिख दिया है। अब देखिए, सबसे पहले अपन फॉर्मेट समझते हैं। तो फॉर्मेट में बच्चों मैंने FormatOfArticle, अपन क्या कर रहे हैं, पहले आर्टिकल का फॉर्मेट कर रहे हैं और वो आर्टिकल कौन सा, प्रॉब्लम रिलेटेड आर्टिकल, समस्या संबंधित आर्टिकल है, उन्हीं का कर रहे हैं, ठीक है।
तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था नया पेज लेना है, ऊपर ऊपर आपको कैपिटल लेटर में टाइटल लिखना है कि अगर पोल्यूशन पे आ जाए तो यहाँ पोल्यूशन लिख दीजिए, अगर कास्टिज्म जातिवाद आ जाए तो कास्टिज्म लिख दीजिए, चाइल्ड लेबर आ जाए तो चाइल्ड लेबर लिख दीजिए, जो भी टाइटल है वो कैपिटल में लिख दीजिए। उसके बाद राइटर कौन है, जस्ट नीचे वाला लाइन में बाई लगा करके, जैसे साजिद लिख रहा है तो बाई साजिद आप अपना नाम लिख दीजिए, अगर पेपर में कोई नाम दिया हुआ है तो वो नाम लिख दीजिए। ठीक है बच्चों, अब देखिए अपना फॉर्मेट क्या रहने वाला है। जैसे पहला यानी कि एक तो स्टार्टिंग करनी है और स्टार्टिंग में बताइए आप किसके बारे में लिख रहे हो, तो ये लाइन जो है फिक्स लाइन है। जैसे कि अपन कर रहे हैं समस्या से संबंधित, तो आप क्या लिखोगे, as we all know that, जैसे कि हम सब जानते हैं, there are so many problems, यहाँ बहुत सारी समस्याएं हैं, विच जिन्हें वी आर फेसिंग, हम फेस कर रहे हैं, ऑल अराउंड ऑफ अस, हमारे चारों तरफ। क्या लाइन लिखोगे कि जैसे कि हम सब जानते हैं कि there are so many problems, यहाँ बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, विच जिन्हें वी आर फेसिंग, हम सामना कर रहे हैं, ऑल अराउंड ऑफ अस, हमारे चारों तरफ सामना कर रहे हैं। अब जो भी प्रॉब्लम है, अगर आप पोल्यूशन पे लिख रहे हो तो यहाँ लिख दीजिए pollution, pollution is one of them. अगर आप ग्लोबल वार्मिंग पे लिख रहे हो तो क्या लिख दोगे, global warming is one of them. Corruption पे लिख रहे हो तो यहाँ पे क्या नाम लिख दो, मतलब जो टाइटल लिखा वो यहाँ पे लिख दोगे, corruption is one of them, casteism is one of them, child marriage is one of them. ठीक है बच्चों, तो कहने का मतलब आपने लाइन क्या लिखी, as we all know that, जैसे कि हम सब जानते हैं, there are so many problems, यहाँ बहुत सारी समस्याएं हैं, विच जिन्हें वी आर फेसिंग, हम सामना कर रहे हैं, ऑल अराउंड ऑफ अस, हमारे चारों तरफ। उनमें से क्या है, सोइल इरोजन, मृदा अपरदन उनमें से एक है। इनमें से ये जो दो तीन नाम लिखे हैं बच्चों, इनमें से एक ही नाम लिखना है जिस टॉपिक पे आप लिख रहे हो। उसके बाद आप क्या लिखोगे कि रियली सचमुच में it has become a big issue, ये एक बड़ा मुद्दा बन चुका है, टू बी डिस्कस्ड, चर्चा का। अब जैसे corruption पे आ जाए तो आप यहाँ corruption लिख दोगे और आगे क्या लाइन लिख दोगे, रियली वास्तव में इट हैज़ बिकम, ये बन चुका है, ए बिग इश्यू, एक बड़ा मुद्दा बन चुका है, टू बी डिस्कस, मतलब इसके ऊपर क्या करनी चाहिए, चर्चा करनी चाहिए। कन्या भ्रूण हत्या का आ जाए तो आप क्या लिख दीजिए, as we all know that, जैसे कि हम सब जानते हैं, there are so many problems, यहाँ बहुत सारी समस्या है जिन्हें हम सामना कर रहे हैं चारों तरफ, female foeticide is one of them, कन्या भ्रूण हत्या उनमें से एक है। और really it has become a big issue, really ये क्या बन चुका है, एक बड़ा मुद्दा बन चुका है, टू बी डिस्कस की मतलब इसके ऊपर चर्चा की जानी चाहिए। उसके बाद बच्चों आपको पैराग्राफ चेंज करना है, नई लाइन से आप क्या लिखोगे दूसरे पैराग्राफ में कि इन दीज डेज, इन दिनों, वी कैन सी, हम देख सकते हैं, ऑल अराउंड अस दैट, हमारे चारों तरफ कि क्या देख सकते हैं कि पोल्यूशन लेवल इज इंक्रीजिंग, कि पोल्यूशन का जो स्तर है, अगर आपने पोल्यूशन पे लिखा है तो यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, पोल्यूशन। अगर आप यहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग है ग्लोबल वार्मिंग पे लिख रहे हो तो ग्लोबल वार्मिंग, जो भी यानी कि आप कास्टिज्म है तो कास्टिज्म लिख दीजिए। मतलब यहाँ पर ये नाम चेंज करना है, यहाँ पे मैंने अंडरलाइन नहीं किया तो आप कर लेना। तो इन these days, आज इन दिनों हम देख सकते हैं कि हमारे चारों तरफ पॉल्यूशन का स्तर है वो इंक्रीजिंग हो रहा है, बढ़ रहा है डे बाय डे, दिन प्रतिदिन, इंस्टीड ऑफ डिक्रीजिंग, घटने की बजाय। तो मतलब बच्चों यहाँ पे जो आपने यहाँ टाइटल लिखा वो यहाँ पे लिखोगे और वो यहाँ पे लिखोगे। अब बच्चों आपको क्या करना है दूसरे पैराग्राफ में, अब देखो कोई भी आर्टिकल स्पीच हो तो सबका तो एक नहीं हो सकता। ग्लोबल वार्मिंग की अलग लाइन लिखनी पड़ेगी, terrorism की अलग लिखनी पड़ेगी, पॉल्यूशन की अलग लिखनी पड़ेगी। अब जिस टॉपिक से रिलेटेड आप आर्टिकल लिख रहे हो उससे रिलेटेड आप इस दूसरे पैराग्राफ में क्या कर दोगे, पाँच सात लाइंस लिख दोगे। अगर आपको पाँच सात लाइंस लिखनी आती है तो ये मान के चलिए आपको सात में से सात नंबर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लाइन छोड़ी है और यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, टॉपिक से रिलेटेड पाँच सात लाइंस लिखे। अब देखिए यहाँ terrorism की होगी तो आप terrorism से रिलेटेड लाइन लिखिए, Food Adulteration है तो Food Adulteration खाने में मिलावट से लिखिए, सोइल इरोजन से रिलेटेड है तो सोइल इरोजन से लिखिए। तो बच्चों मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया होगा। तो इस तरह से ये दूसरा पैराग्राफ करना है। अब तीसरा पैराग्राफ एकदम फिक्स है, कोई भी समस्या से संबंधित आ जाए तो लास्ट एंडिंग आपको किस तरह से करनी है कि it is the need of the hour, ये समय की मांग है। It is the need of the hour, ये समय की मांग है दैट की वी, हमें, गवर्नमेंट सरकार को, यूथ युवाओं को, should come forward आगे आना चाहिए, टू अपरूट या इरेडिकेट, अपरूट मानी जड़ से उखाड़ने के लिए या सोल्व हल करने के लिए, this problem इस समस्या का। तो लास्ट में अपन यही कहेंगे कोई भी समस्या आ जाए, food adulteration, soil erosion, terrorism, corruption, तो लास्ट में सब में फिक्स ये लाइन आ जाएगी, it is the need of the hour, ये समय की मांग है कि हमें गवर्नमेंट को, यूथ को should come forward आगे आना चाहिए, अपरूट जड़ से ख़त्म करने के लिए, उखाड़ने के लिए या इस समस्या का हल करने के लिए। अदरवाइज वरना सिचुएशन है, सिचुएशन जो है will become uncontrollable, situation क्या हो जाएगी, अनकंट्रोलेबल हो जाएगी, मतलब नियंत्रण से बाहर हो जाएगी। तो इस तरह से बच्चों अगर आप लिखोगे, अगर आप चार पांच लाइन उससे रिलेटेड लिख देते हो तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। अगर आपको नहीं लिखनी आती है तो आप इतना भी लिख दोगे तो आपको ये मान के चलिए सात में से चार नंबर मिल जाएंगे। तो ये तो बच्चों आपको अब बीच वाली लाइन कैसी होगी इससे रिलेटेड अपन कुछ आर्टिकल भी सीखेंगे।
आर्टिक आर्टिकल जो और अलग पर्सनल अपन करेंगे, पर्सनल अलग अलग टॉपिक पे, हो सकता है उसकी लैंग्वेज थोड़ी सी अलग हो, तो आप अगर चाहे तो इस वे में लिख सकते हो या जो मैं लिखवा रहा हूँ उस तरह से आप लिख सकते हो। तो ये तो रहा अपना फॉर्मेट। अब अपन इसी फॉर्मेट पे क्या करेंगे, एक आर्टिकल लिखेंगे। और आर्टिकल किसके ऊपर है, तो देखो बच्चों, Food Adulteration, खाने में मिलावट। खाने में मिलावट है तो इसको अपन किस तरह से लिखेंगे, ये एक समस्या है, ये भी एक बुराई है। तो सबसे पहले Article Writing कर रहे हैं, नए पेज पे करोगे, यहाँ पे कैपिटल लेटर में लिखा नहीं लिखा गया बच्चों मेरे से, तो आप Food Adulteration है वो कैपिटल में कर देना। अगर आप ऐसा करो तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। पहला वर्ड है वो कैपिटल होना चाहिए, पर थोड़ा ठीक रहेगा। और इसको अंडरलाइन भी कर दीजिए थोड़ा सा, यानी कि टाइप करते समय थोड़ी सी मेरे से मिस्टेक हो गई, तो आप कैपिटल में कर दीजिए Food Adulteration और इसको अंडरलाइन कर दीजिए। उसके बाद मैंने क्या बताया, आर्टिकल लिख रहे हो तो जस्ट आप क्या करोगे, यानी कि बाई लगा करके किसके द्वारा लिखा जा रहा है, कमल शर्मा, तो कमल शर्मा लिख दोगे। ठीक है बच्चों, अब देखिए वही फॉर्मेट जो लास्ट वाला था, क्या कौन सा, कि as we all know that, जैसे कि हम सब जानते हैं, there are so many problems, कि यहाँ बहुत सारी समस्याएँ हैं, विच जिन्हें वी आर फेसिंग, हम फेस कर रहे हैं, ऑल अराउंड ऑफ अस, हमारे चारों तरफ। उनमें से अब देखिए जो प्रॉब्लम क्या है, अब उस एक प्रॉब्लम का नेम लिख दीजिए, जो टाइटल लिखा वही कि food adulteration is one of them, कि बहुत सारी समस्या है हमारे चारों तरफ, उनमें से खाने में मिलावट एक है। अडल्ट्रेशन मीन्स मिलावट। रियली अब क्या लिखोगे, सचमुच में इट हैज़ बीकम, ये बन चुका है, ए बिग इश्यू, एक बड़ा मुद्दा बन चुका है, टू बी डिस्कस्ड, चर्चा का। तो इस तरह से स्टार्टिंग का आप लिख दोगे बच्चों तो आपको एक नंबर यहाँ पे मिल जाएगा। और ये जो फॉर्मेट बता रहा हूँ इस फॉर्मेट के हिसाब से आपको चार नंबर मिल जाएँगे। अब देखिए दूसरी लाइन में अपन क्या लिखेंगे, दूसरा जो पैराग्राफ है उसमें स्टार्ट अपन कर देंगे इस तरह से, इन this day, इन दिनों, वी कैन सी, हम देख सकते हैं, ऑल अराउंड स्टेट, हमारे चारों तरफ की Food Adulteration लेवल, खाने में मिलाने मिलावट का जो स्तर है वो इंक्रीज हो रहा है, बढ़ रहा है day by day, instead of decreasing, घटने की बजाय। इतना अपना सेम था। अब देखिए मैंने पाँच सात लाइन बताई है कि आप पाँच सात लाइंस क्या लिखोगे उससे रिलेटेड लिख दीजिए, टॉपिक से रिलेटेड यानी कि लिख दीजिए, आपको फुल मार्क्स मिल जाएँगे। जैसे अब टॉपिक से रिलेटेड क्या है, अब आप इसी टॉपिक से रिलेटेड लिखोगे जो कि आपको लर्न करना पड़ेगा। अब food is one of the basic need of human life, कि खाना क्या है, one of the basic need of human life, कि ह्यूमन लाइफ की जो मूलभूत जो ज़रूरत है उनमें से खाना एक ज़रूरत है। इट हेल्प्स, और ये खाना मदद करता है ह्यूमन बीइंग की टू ग्रो अप, वृद्धि करने में, एंड इंश्योर, और ये खाना सुनिश्चित करता है टू सर्वाइव हमारा जीवन ऑन द अर्थ, यानी इस अर्थ पे। कहने का मतलब खाना है वो हमारी मदद करता है हमें ग्रो करने में और हमें इस पृथ्वी पे जीवित रखने में मदद करता है। It is called human fuel लिख देना बच्चों यहाँ पे, एफ यू ई एल, यहाँ टाइप नहीं हुआ। इट इज़ कॉल्ड, इसको पुकारा जाता है, क्या पुकारा जाता है? ह्यूमन फ्यूल पुकारा जाता है। क्या लिखोगे? ये मनुष्य का ईंधन पुकारा जाता है, ह्यूमन फ्यूल। आप सुन लेना आपको इसको। बाकी क्या लिखोगे? अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश, नाउ ए डेज आजकल फूड्स आर ऑफन अडल्ट्रेटेड। दुर्भाग्यवश यानी कि खाना क्या है, मनुष्य का ईंधन है। जिस तरह से यानी कि मशीन्स है वो ईंधन के बगैर नहीं चलती है, उसी तरह से यानी कि ये जो ह्यूमन बॉडी है वो भी यानी कि इस खाने के बगैर नहीं चल सकती। और आजकल क्या होता है, फूड्स को प्राय अडल्ट्रेट किया हुआ होता है, मिलावटी होता है। इन होटल्स, होटल्स में stale and rotten foods, stale, stale का मतलब बासी और रोटन फूड्स मानी खराब खाना, आर मिक्स्ड, मिक्स कर दिया जाता है विद फ्रेश फूड, ताज़ा फूड के साथ। और फूड आर्टिकल्स और खाने के जो वस्तुएँ हैं वो आर अडल्ट्रेटेड, वो मिलावटी होती है बाय डिसऑनेस्ट, किसके द्वारा मिलावट की जाती है? डिसऑनेस्ट, बेईमान और ग्रीडी बिजनेसमैन, यानी कि डिसऑनेस्ट, बेईमान और लालची जो बिजनेसमैन होते हैं उसके द्वारा खाने में मिलावट की जाती है। क्यों करते हैं? फॉर ए क्विक प्रॉफिट, एक जल्दी से उसे प्रॉफिट मिल जाए, इसके कारण वो क्या करते हैं, वो इसके अंदर मिलावट करते हैं। अब बच्चों इसमें थोड़ा सा आप ये भी लिख दीजिए कि मिलावटी खाने के यानी कि हेल्थ हजार्ड्स क्या है। तो adulterated foods are serious health hazards, कि खाने में यानी कि मिलावट करना ये क्या हो सकता है, सीरियस हेल्थ हजार्ड, बहुत ज़्यादा हेल्थ को खतरा हो सकता है। They cause many fatal disease, इसके कारण यानी बहुत ज़्यादा यानी कि घातक बीमारी हो सकती है। एंड इवन डेथ, और यहाँ तक क्या हो सकती है, मृत्यु भी हो सकती है। इतना लिखने के बाद बच्चों वह जो एंडिंग वाली लाइन थी वो लाइन लिख दीजिए, या तो कि we government और यूथ को शुड कम फॉरवर्ड, आगे आना चाहिए टू अप्रूट दिस प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करने की। या आप थोड़ी सी मैंने अलग लाइन लिखी है, आप ये लिख दीजिए कि government should take firm action, कि गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, फर्म एक्शन लेना चाहिए, मजबूत एक्शन लेना चाहिए। दोज who commit crime, जो ये अपराध करते हैं। और साथ ही पब्लिक अवेयरनेस है शुड आल्सो बी क्रिएटेड, उसे भी क्रिएट करना चाहिए, लोगों में जागृति भी लाना चाहिए, खाने में मिलावट है। और साथ में those who undertake food adulteration, जो अंडरटेक है मतलब लिप्त है खाने में मिलावट के, जो खाने में मिलावट करते हैं शुड बी इम्प्रिजन, उसे क्या करना चाहिए, इम्प्रिजन करना चाहिए, जेल में यानी कि डाला जाना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ बच्चों ये आर्टिकल जो राइटिंग है वो आपके यानी कि समझ आ गया होगा। तो इस तरह से यानी कि अपना आर्टिकल यानी कि रहा।
Article का फॉर्मेट पढ़ लिया, Food Adulteration का कर लिया, अपन समझ चुके हैं। आपको केवल ये नेम चेंज करना है, टाइटल होगा वही यहाँ पे नाम होगा, वही यहाँ पोल्यूशन की जगह नाम होगा और सेम ऐसा ही होगा। तो अगर video आपको अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना, दोस्तों में शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.